दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में हम लोग CESC share के बारे में। आज के दिन नियरली डेढ़ परसेंट ऊपर की तरफ मोमेंटम देखने मिला सीएससी में और क्लोजिंग है एक सौ उनतीस रुपये नब्बे पैसे के पास, जो कि स्टॉक ने ट्राई किया था एक सौ तीस रुपये के ऊपर क्लोज करने का, लेकिन लास्ट आवर में स्टॉक में थोड़ा सा करेक्शन देखने मिला। तो यहाँ से क्या स्ट्रेटजी होना चाहिए सीएससी स्टॉक में, ऊपर की तरफ क्या टारगेट देखने मिलेगा या फिर यहाँ से एक नीचे की तरफ करेक्शन देखने मिलेगा, बात करेंगे। स्टॉक का अगर प्रीवियस ट्रेंड देखेंगे, नो डाउट एक हायर हाई टाइप का स्टॉक मोमेंटम करके ऊपर की तरफ एक अच्छा मोमेंटम दिखा रहा था, लेकिन पास्ट टू थ्री मंथ से स्टॉक ऑलमोस्ट एक रेंज में ट्रेड करते हुए दिख रहा है, जिसके ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस है एक सौ चालीस रुपये का लेवल और नीचे की तरफ स्टॉक में सपोर्ट दिख रहा है जो कि एक सौ बीस रुपये का लेवल है। तो जब तक स्टॉक इस बीस रुपये के रेंज में ट्रेड कर रहा है, स्टॉक में कुछ इसी तरीके से हम लोग साइडवेज टाइप का मूव एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो किसी ने बाई कर रखा है सीएससी में तो आप सबका stop loss must be around एक सौ बीस रुपये के पास होना चाहिए। अगर बाई चांस स्टॉक एक सौ बीस रुपये का लेवल नीचे की तरफ ब्रेकआउट करते हैं तो स्टॉक पे चांसेस हो सकता है स्टॉक हंड्रेड रुपीज़ तक का लेवल रिटेस्ट करते हुए दिख सकता है, या फिर हंड्रेड रुपीज़ का लेवल अगर ब्रेकआउट होता है तो मे भी हो सकता है स्टॉक फिर से अस्सी रुपये तक भी नीचे की तरफ जा सकता है। तो किसी ने बाई कर रखा है तो स्टॉप लॉस रहेगा एक सौ बीस रुपये के पास, और कोई फ्रेश बाइंग करना चाहता है तो एटलीस्ट स्टॉक को एक सौ पैंतीस रुपये के ऊपर निकलने दे, क्योंकि एक सौ पैंतीस रुपये के ऊपर निकलेगा स्टॉक फिर से एक हायर हाई टाइप का मूव करके ऊपर की तरफ एक अच्छा खासा मूव दिखा सकता है, जिससे टारगेट निकल के आ सकता है शॉर्ट टर्म हिसाब से अराउंड एक सौ साठ से लेकर करीब एक सौ अस्सी रुपये तक का, और लॉन्ग टर्म हिसाब से स्टॉक हम लोग को दो सौ रुपये से ज़्यादा तक का भी टारगेट ऊपर की तरफ दिखा सकता है, जो कि यहाँ से मोर देन फिफ्टी परसेंट का रिटर्न ऊपर की तरफ निकल के आता है। तब तक के लिए इतना इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।